हमारी आज की कहानी एक जोरदार मुक्के से शुरू होती है। मुक्का खाने वाले का नाम जेसन, जबकि मारने वाले का नाम स्टीव था। इसी बीच जेसन का बड़ा भाई विल भी वहां पहुंच जाता है। दोनों भाई स्टीव के घर किराए पर रहते थे। दोनों ने काफी समय से उसका किराया नहीं दिया था, जिस कारण स्टीव उन पर गुस्सा था। विल स्टीव को रोककर उससे वादा करता है कि वो जल्दी ही उसका पूरा किराया दे देगा। विल की बात मानकर स्टीव ने उन्हें कुछ दिन और दे दिए। ये दोनों भाई मूवर्स का काम करते थे, यानी एक घर से सामान उठाकर दूसरी जगह शिफ्ट करते थे। दोनों लैपटॉप खोलकर नया काम मिलने का इंतजार कर रहे थे और जल्दी ही उन्हें नया काम मिल भी जाता है। विल जेसन से कहता है कि तुम्हें स्टीव ने काफी मारा है, तुम थोड़ा आराम करो, मैं जाकर ये काम करता हूँ। जेसन विल की बात मान गया, जिसके बाद विल उस घर की तरफ बढ़ने लगा जिसका सामान उठाकर उसे नई जगह शिफ्ट करना था। विल की गाड़ी भी लोन पर थी और उसने कई महीनों से उसकी भी किश्त नहीं भरी थी। थोड़ी ही देर बाद विल एक घर के बाहर गाड़ी रोकता है। इसके बाद वो जब घर में आता है तो उसका सामना एक खूबसूरत औरत से होता है। इस औरत का नाम लिसा था और विल ने इसी का सामान दूसरी जगह शिफ्ट करना था। लिसा दिखने में भले ही नशीली थी, लेकिन वो थोड़ी खतरनाक भी थी। जल्दी ही विल ने उसका पूरा सामान गाड़ी में रख लिया, जिसके बाद दोनों आगे बढ़ने लगे। उनके जाने के बाद ही लिसा के घर दो आदमी आते हैं। लाल टी शर्ट वाले का नाम सुमा, जबकि बनियान वाले का नाम मिलर था। दोनों लिसा को खोजते खोजते यहाँ पहुंचे थे, लेकिन वो तो अपना सामान उठाकर कब की यहाँ से चली गई थी। घर की तलाशी लेते लेते सुमा के हाथ एक पेपर लगता है। वो जल्दी जल्दी मिलर को अपने पास बुलाकर कहता है कि लिसा ने इस मूवर कंपनी को फोन किया था। दूसरी तरफ विल की गाड़ी एक सुनसान जगह पर आकर रुक गई। वो लिसा से कहता है कि मुझे नहीं लगता कि ये सही पता है। तो लिसा कहती है कि मैंने तुम्हें गलत पता बताया था, क्योंकि मेरे पास कोई नया घर नहीं है। ये सुनकर विल हैरान हो गया। अब वो लिसा से कहता है कि मैं पूरा दिन तुम्हारे साथ नहीं घूम सकता, जिस पर लिसा उसे समझाती है कि मेरा एजेंट जल्दी ही मेरे लिए घर खोज लेगा। इसके साथ ही वो विल को ज्यादा पैसों का लालच भी देती है, लेकिन विल अब भी उसकी बात नहीं मानता। आखिर में वो उसे अपने तरबूज दिखाकर उसे मना ही लेती है। इसके बाद दोनों एक जगह बैठकर एजेंट के फोन का इंतजार करने लगे। विल को भूख लगी हुई थी और वो अपना खाना निकालकर खाने लगा। लिसा को पूरी उम्मीद थी कि उसका एजेंट उसे जल्दी ही फोन करेगा और कुछ ही पलों बाद एजेंट का फोन आ भी जाता है। उधर मिलर और सुमा भी लिसा को तलाश रहे थे। लिसा के पास कोई ऐसी चीज थी जो उनके बॉस को हर हाल में चाहिए थी। दूसरी तरफ विल लिसा के साथ नए पते पर पहुंच गया। वो अपने भाई जेसन को फोन कर सब बताता है कि मुझे थोड़ा समय लगेगा। लिसा अपना नया घर देखने गई हुई थी, जबकि विल गाड़ी में बैठा उसका इंतजार कर रहा था। कुछ देर बाद जब लिसा वापस आ रही थी तो सुमा और मिलर उसे उठा लेते हैं। दोनों जल्दी जल्दी उसे अपने बॉस के पास ले जाना चाहते थे। इसी दौरान लिसा अपने पर्स से एक शीशी निकाल लेती है। बदमाशों को लगा कि वो अपना चेहरा ठीक करना चाहती है, लेकिन लिसा चालाकी से काम लेकर बदमाशों पर तेज स्प्रे करती है और फिर गाड़ी रुकते ही भाग जाती है। अब आगे आगे लिसा भाग रही थी और उसके बड़े बड़े तरबूज हवा में झूल रहे थे। मिलर उसके पीछे पीछे भाग रहा था। उसकी नजरें बार बार लिसा की बड़ी सी कमर पर जा रही थी। सुमा भी गाड़ी में बैठकर लिसा को पकड़ने की कोशिश में था। लिसा भागते भागते विल के पास पहुंच जाती है, जिसके बाद दोनों वहां से भाग जाते हैं। थोड़ा आगे जाकर विल लिसा से पूछता है कि वो बदमाश तुमसे क्या चाहते थे। लिसा इतना ही बताती है कि वो दोनों बदमाश मेरे पुराने बॉस के लिए काम करते हैं।
मेरा पुराना बोस अंडरवर्ल्ड का बेताज बादशाह है। उसकी बात सुनकर विल के लकड़े की सारी हवा निकल गई। वो जल्दी जल्दी गाड़ी रोककर लिसा का सामान उतारने लगा। वो लिसा के कारण किसी लफड़े में नहीं पड़ना चाहता था। लिसा उसे रोककर पूरी बात बताने लगी। वो कहती है, कुछ साल पहले मैं एक क्लब में नाचती थी और वहीं मेरी मुलाकात बोस से हुई थी। हम दोनों ने एक दूसरे को पसंद कर लिया, जिसके बाद हम साथ साथ रहने लगे। मुझे बाद में पता चला कि बोस नशा बेचने के साथ साथ लड़कियों का कारोबार भी करता है, जिसके बाद मैं उसे छोड़कर भाग आई। मगर विल को उसकी कहानी पर यकीन नहीं होता। लिसा ने उसे कह दिया था कि वो जितने घंटे उसके साथ बिताएगा, उसे उतने ही ज्यादा पैसे मिलेंगे। इसके साथ ही लिसा उससे कहती है कि अगर तुम मुझे अच्छे लगे तो मैं तुम्हारे लकड़े का भी ध्यान रखूंगी। विल को पैसों और जवान गुफा की जरूरत थी, इसीलिए वो लिसा की बात मान गया। थोड़ी देर बाद रात हो गई और रात बिताने के लिए दोनों एक होटल में आ गए। विल लिसा से कुछ पैसे मांगता है, लेकिन लिसा साफ साफ कह देती है कि वो नए घर में जाकर ही पूरा हिसाब करेगी। इसके बाद वो दोनों सोने की तैयारी करने लगे। वैसे दोनों के बीच ऐसा कुछ नहीं होता जिसकी आप उम्मीद लगा रहे हैं। विल कब लिसा की गोल गोल छातियां दबाकर लिसा की गुफा गीली करेगा, उसके लिए आपको थोड़ा इंतजार करना होगा। अगले दिन दोनों फिर से गाड़ी में बैठकर आगे बढ़ने लगे। आज भी विल उसी तरफ गाड़ी चला रहा था जिस तरफ लिसा कह रही थी। पूरा दिन सड़कों पर घूमने के बाद दोनों रात बिताने के लिए एक होटल में आ गए। आज लिसा की गुफा में बेहद आग लगी हुई थी और उसे विल अच्छा भी लगने लगा था, इसीलिए वो खुद ही विल के पास चली जाती है। उसका नशीला बदन देखकर विल के लकड़े ने भी बगावत कर दी थी। वो भी जोश में आकर उसकी गोल गोल छातियां दबाने लगा। देखते ही देखते दोनों बिस्तर पर आकर उसे तोड़ने की कोशिशों में लग गए। अगले दिन सुमा और मिलर विल के छोटे भाई जेसन तक पहुंच गए। उधर विल और लिसा भी नींद से जाग चुके थे। लिसा उठकर बाथरूम में चली जाती है और तभी उसके फोन पर एक मैसेज के साथ साथ एक तस्वीर भी आती है। लिसा तस्वीर विल को दिखाकर पूछती है कि क्या ये तुम्हारा भाई है? विल के यहाँ बोलने पर वो उसे बताती है कि बॉस के बदमाशों ने तुम्हारे भाई को उठा लिया। विल घबराकर उससे पूछता है कि वो बदले में क्या चाहते हैं। लिसा बताती है कि वो मुझे चाहते हैं। वैसे लिसा खुद को बचाने के लिए विल के भाई की जान खतरे में नहीं डाल सकती थी। वो बदमाशों को मैसेज कर पूछती है कि मुझे कहाँ आना है। थोड़ी देर बाद बदमाश जेसन को लेकर उसी जगह पहुंच गए थे जिसके बारे में उन्होंने लिसा को बताया था। काफी देर इंतजार करने के बाद भी जब लिसा और विल नहीं आते तो सुमा उन्हें फोन कर पूछता है कि तुम लोग कहाँ हो। विल बताता है कि हम काली पहाड़ी के पीछे हैं। यह सुनकर सुमा उन्हें काली पहाड़ी के आगे आने को कहता है। वैसे यह सारी गलती मिलर की थी, क्योंकि विमल चबाते चबाते उसने लिसा को गलत पता भेज दिया था। मिलर को उसकी गलती बताकर सुमा बाथरूम करने चला गया। अब गाड़ी में सिर्फ जेसन और मिलर ही थे। जेसन के आगे नंबर बनाने के लिए मिलर उसे बंदूक के कर्तव्य दिखाने लगा। इसी बीच वो गलती से अपने ही पैर पर गोली चला लेता है और जेसन जल्दी जल्दी वहां से भाग जाता है। रास्ते में उसे विल मिल जाता है जो उसकी तरफ ही आ रहा था। विल उसे गाड़ी में बिठाकर उसे लिसा से मिलवाता है। थोड़ा आगे आकर वो जेसन को गाड़ी से उतार देता है। जेसन लिसा के बारे में और जानना चाहता था, लेकिन विल उसे घर जाने के लिए कहता है। वैसे जेसन की जान खतरे में देखकर विल काफी डर गया था। वो अब लिसा के साथ और नहीं रहना चाहता था, लेकिन जब लिसा उसे पूरा सच बताती है तो वो अपना फैसला बदल लेता है। दरअसल लिसा और उसका बोस एक दूसरे से बेहद प्यार करते थे। लिसा को जब पता चला कि बोस लड़कियां भी खरीदता है तो उसने उसे सबक सिखाने का फैसला कर लिया। एक बार बोस कई लड़कियां खरीदने वाला था और उसी दिन लिसा उसका पैसा चुराकर भाग जाती है। लिसा ने यह चोरी इसलिए की थी ताकि बोस लड़कियां ना खरीद सके।
अगले दिन बोस भी इसी शहर में पहुंच गया। वो सुमा से कहता है कि मुझे हर हाल में लिसा चाहिए क्योंकि उसने मुझे धोखा दिया है। अगले दिन सुमा और मिलर की नजर सड़क किनारे खड़े जैसन पर पड़ती है। जेसन के साथ उसका पिता लेविस भी था। लिसा तक पहुंचने के लिए सुमा ने दोनों को उठा लिया था। जल्दी ही यह बात लिसा और विल तक भी पहुंच गई कि जेसन और लेविस बदमाशों के पास है। सुमा लिसा को पता भेजने के साथ साथ यह भी बताता है कि बोस उसका इंतजार कर रहा है। बोस के आने की खबर सुनकर लिसा बेहद परेशान हो गई। वो समझ गई कि इस बार हालात गंभीर हैं। वो विल के साथ मिलकर पुलिस की मदद लेने का सोचती है। थोड़ी देर बाद विल अपनी गाड़ी लेकर बदमाशों के ठिकाने पर पहुंच गया। बोस आगे आकर उससे लिसा के बारे में पूछता है। विल जैसे ही आवाज लगाता है तो लिसा उनके सामने आती है। लिसा को देखकर बोस को गुस्सा तो बहुत आ रहा था, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कर पाता तभी वहां पुलिस आकर सभी बदमाशों को घेर लेती है। पुलिस कई सालों से बोस की तलाश कर रही थी और आज लिसा के कारण ही वो उसे पकड़ पाई थी। कहानी के आखिर में जेसन और लेविस भी ठीक थे। बोस का पूरा पैसा आज भी लिसा के पास था और उसे अब विल से प्यार हो गया था। वो विल के साथ ही रहने लगी थी और दोनों जल्दी ही शादी भी करने वाले थे। हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप।